Hello friends, welcome to my channel, welcome to your channel, welcome to Indian beauty guide.
So on when I want love.
तो थंबनेल तो आप लोगों ने देख ही लिए हो दोस्तों। यस, आज होने वाली है और एक न्यू लॉन्च प्रोडक्ट की रिव्यू। यस, मैं बात कर रही हूँ blueheaven की न्यू लॉन्च प्रोडक्ट के बारे में। ये देख सकते हो, ये है इसकी पैकेजिंग। ये है blueheaven की kiss and blush lip and cheek tint with avocado oil, mango butter and apricot oil के साथ आती है। तो ये है इसके फ्रंट की पैकेजिंग। तो चलिए इसकी पैकेजिंग को थोड़ा क्लोज से देख लेते हैं।
है इसकी बाहर की पैकेजिंग देख सकते हो, काफ़ी प्रिटी एंड काफ़ी नाइस है। और ये जो स्टिक है ये मल्टीपर्पज़ की बेसिस से यूज़ किया जा सकता है। ये सॉफ्ट है और लिप्स के लिए, चीक्स के लिए और आइज़ के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। और इसमें mango butter and apricot oil भी है फॉर हाइड्रेटिंग के लिए, एवोकाडो ऑयल भी है एंटीऑक्सीडेंट प्रोटेक्शंस के लिए और नॉन एक्नेजेनिक है और डज not clog pores, जो कि बहुत अच्छी बात लगी मुझे। और इसकी प्राइस आप देख सकते हो टू फिफ्टी है। मैंने इसको पर्पल डॉट कॉम से लिया था तो मुझे अच्छे खासे डिस्काउंट्स मिल गए थे। और मैं इसकी इंग्रेडिएंट्स भी आप लोगों के साथ यहीं पर शेयर कर रही हूँ, तो आप देख सकते हो। और इसकी जो नेट क्वांटिटी है वो एट पॉइंट फाइव ग्राम है दोस्तों। और ये जो kiss and blush lip and cheek tint है, इसकी जो शेड है वो है कोरल ब्लश, देख सकते हो। ये है इसकी बाहर की पैकेजिंग जो कि काफ़ी सुंदर है। blueheaven की जितने भी सारे न्यू प्रोडक्ट लॉन्च हुई हैं वो काफ़ी सुंदर पैकेजिंग के साथ आती हैं। और इसके अंदर भी और एक पैकेजिंग ऐसी दी गई हुई है। और नेक्स्ट तो ये देख सकते हो, काफ़ी खूबसूरत है। इसको आपको थोड़ा ही अमाउंट में लगानी है दोस्तों। तो मैंने दोनों जगह पे ही लगाया है। आप इसकी टिंटेड देख सकते हो, काफ़ी अच्छी वाली टिंटेड है।
और ये जो लिप एंड चिक टिंट है इसकी और भी seven creamy and metallic shades है, आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो। और मैंने जो चूज़ किया है वो है कोरल ब्लश, आ, ये देख सकते हो। तो चलिए इसकी पैकेजिंग तो आप लोगों ने देख लिया है। तो मैं थोड़ा बहुत अपने हैंड के ऊपर इसको जस्ट मैंने वन लगाया, सिर्फ एक ही बारी में इतना अच्छा पिगमेंटेड आ रही है। तो चलिए, तो अभी देख सकते हो मैंने जो मेकअप किया है वो नॉर्मली है, मैंने कोई भी ब्लशर इसको यूज़ नहीं किया है क्योंकि मुझे ये इस्तेमाल करना था और देखनी थी कि कितनी अच्छी तरीके से काम कर पाती हैं या नहीं। तो चलिए इनको इस्तेमाल करते हैं। मैं कोई भी ब्लेंडर या फिर कोई भी ब्रश नहीं ले रही हूँ, सिर्फ मैं अपने हाथों से ही इसको लगाने की कोशिश करूँगी। तो आप देख सकते हो, फ़र्क देख सकते हो यहाँ पे और यहाँ पे, काफ़ी अच्छी लग रही है। तो अच्छी तरीके से मैंने अपनी हैंड से ही सिर्फ इसको ब्लेंड किया है, तो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लुक दे रही है। और मैंने इसको लगाया है तो कोई भी इरिटेशंस नहीं हो रही है। और इसको आप लोगों के साथ शेयर करने से पहले भी मैं इसको इस्तेमाल कर चुकी हूँ टेस्ट करने के लिए, और मुझे कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी रेडनेस, कोई भी इचनेस की प्रॉब्लम नहीं हुई है। और ख़ास करके एक बात बताना चाहती हूँ कि समर सीजन में कोई भी ऐसी लिप और चीक टिंट इस्तेमाल कर रहे हो, अगर लग रहा है कि आपको ये मेल्ट हो जाने की चांसेस है, तो मैं बता दूँ नहीं होने वाले हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको इसके साथ नहीं हो रही। ये अब टोटली सेट हो चुका है, काफ़ी अच्छी लग रही है, नेचुरल लुक प्रोवाइड करने के लिए बेस्ट है। और ऐसी स्टिक फार्मूला मुझे बहुत ज़्यादा पसंद होती है। मैंने कभी ऐसी स्टिक फार्मूला में इस्तेमाल नहीं की थी, फर्स्ट टाइम इस्तेमाल किया तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। और इसकी टेक्सचर बहुत ज़्यादा क्रीमी वाले हैं तो इजीली ब्लेंड हो जाती है, तो कोई भी दिक्कत नहीं होती। अगर आप अपने ब्लेंडर भूल चुके हो या फिर ब्रश भी भूल चुके हो तो अपनी हाथ से भी आप ब्लश को लगा सकते हो अपने चिक्स के ऊपर। तो अभी बात कर लेते हैं कि इसको इस्तेमाल करके कैसा लगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी पैकेजिंग बहुत ज़्यादा अच्छी लगी और इसकी जो टेक्सचर है वो भी काफ़ी अच्छी लगी और इसमें काफ़ी जो इंग्रेडिएंट्स डाली गई हुई हैं वो भी बहुत अच्छी हैं और इसकी जो प्राइस है वो भी काफ़ी अफोर्डेबल बजट में आती है। मैंने इसको पर्पल डॉट कॉम से लिया था, तो आप लोगों को पता है कि पर्पल पे हमेशा ही ऑफ चलती रहती हैं। अगर आप ऑफर पे लेते हो तो आपको अच्छी खासे डिस्काउंट्स मिल सकते हैं दोस्तों। और ये काफ़ी अच्छी है और ट्रैवलिंग पे भी अगर जा रहे हो या फिर कहीं बाहर जा रहे हो, अगर ये ऐसी स्टिक वाली कोई भी ब्लश रहती है आपके साथ जिस पे आप इसको आई पे भी इस्तेमाल कर सकते हो आई शेडो की तरह, या फिर आपकी आईज़ को हाईलाइटिंग करने में भी आपको मदद करेगी। तो ओवरऑल अगर मैं इस पैकेजिंग की बात करूँ तो गुड है, ज़रूर लेना चाहिए और पैसे इन्वेस्ट कर सकते हो इस पे क्योंकि बहुत अच्छी हैं। और जो लोग मतलब न्यू हो इस प्रोफेशंस में, तो अगर आप लोग को ये वीडियो बनाने में मदद मिलेगा कि आप लोग अगर कोई भी ऐसी स्टिक वाली चीज़ लेते हो तो आपको जो मेकअप वीडियो बनाने के लिए जो मेकअप होती है हमेशा नेचुरल मेकअप रहने रहती है, तो उसको ठीक करने में मदद करेगी। अच्छी पिगमेंटेड है, काफ़ी अच्छी तरीके से ब्लेंड भी हो जाती हैं और बहुत मतलब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। तो ओवरऑल मैं बोलूँगी कि आप इसको ज़रूर ले सकते हो, ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप इसको ट्राई कर रहे हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताने के लिए मत भूलना कि ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा। I hope कि आपको ये छोटू वाले से रिव्यू अच्छी लगी हो। So don't forget to like, share, subscribe. Thank you, keep watching.
The one when I want love, it's you.